नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका भाई Prateek Malik और स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel tcf prateek malik पर। और आज हम टॉपिक लेके आ गए हैं pattern. इसके अंदर पैटर्न्स के बारे में हम बात करेंगे। चलिए सबसे पहले ये जान लेते हैं pattern के आखिर कितने क्वेश्चंस आए हैं। तो देखिए, pattern से एज सच क्वेश्चन तो पाँच ही पूछे गए हैं अभी तक ctet में, लेकिन ये इम्पोर्टेंट टॉपिक होता है क्योंकि हर बार ऐसा होता है कि ये इस ये क्वेश्चन आ सकता है, आ सकता है, ऐसा लगता है, ठीक है। तो अभी हाल फिलहाल में भी एक नए नए टाइप भी ढूंढ रहे हैं pattern के, तो उनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए pattern क्या होता है। pattern ये होता है भाई, देखो जो हम थर्ड फोर्थ फिफ्थ में जो बच्चों को पढ़ाते हैं वो किस तरह का पढ़ाते हैं। हम पैटर्न्स के अलग अलग तरीके पढ़ाते हैं। पैटर्न्स हमारा नंबर पैटर्न्स हो सकता है, हमारा पिक्चर pattern हो सकता है कि एक सर्कल दे दिया, फिर स्क्वायर दे दिया, फिर सर्कल दे दिया, फिर स्क्वायर दे दिया, इस तरह के pattern हम बच्चों को सिखाते हैं, ठीक है। इसी तरह से नंबर pattern होता है कि दो चार छः आठ या इस तरह से एक तीन पाँच सात, मतलब एक आपको पता चलेगा इनके बीच में एक pattern है। pattern की डेफिनेशन मेरे हिसाब से मेरे को नहीं बतानी चाहिए आपको, लेकिन आप समझ पा रहे हैं वो चीज़ें, ठीक है। तो चलिए, यही चीज़ होती है pattern में मेनली। हम जो आप सीरीज़ वगैरह में देखते हैं सारी चीज़ें, तो ये हमारा pattern का पार्ट होता है। तो चलिए, जो हमारा सीरीज़ रीजनिंग का जो सीरीज़ है वो pattern से ही बना है। तो अब ये pattern अलग अलग तरह से हो सकते हैं। जो हमारे एनसीईआरटी, देखिए ये एनसीईआरटी बुक से एग्जांपल्स लिए हुए हैं ये, तो इनके बारे में हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। हम देखिए ये pattern है, pattern के बारे में क्या कह रहे हैं, one multiply one is equal to one one. देखो अब ये यहाँ एक वन था, यहाँ कितने हो गए, दो वन हो गए, यानी इलेवन। तो क्या हुआ, वन टू वन, हमने टू तक लिखा फिर वापस वन लिख दिया। इसी तरह से वन टू थ्री, तो हमने क्या किया, वन टू थ्री तक लिखा फिर वापस टू वन लिख दिया। हम वहाँ तक काउंटिंग लिख रहे हैं जितने ये हैं, वन टू थ्री, तीन वन है ना, तो हमने वहाँ तक काउंटिंग लिखी और हमने फिर वापस कर लिया। इसी तरह से अब ये पूछ रखा है कि ये क्या लिखा जाएगा, तो देखिए कितने हैं ये वन, ये पाँच वन है, यानी कि एक दो तीन चार पाँच तक लिखा जाएगा और फिर उल्टी गिनती लिखी जाएगी चार तीन दो एक। अब ये आंसर देख लीजिए कहाँ है आपका, ये आंसर आपका यहाँ है, ठीक है। तो ये सिंपल क्वेश्चन हो गया है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। देखिए ये pattern देखिए, समझना इस pattern को, फिफ्थ क्लास में है भाई, ये फिफ्थ क्लास में है ये। Nine minus one divide by eight. देखो अब एक चीज़ समझो, डिवाइड बाई एट ही हो रहा है हर जगह, तो हमें एट से तो कोई इतना कोई खास लगाव नहीं है, कोई मतलब नहीं है एट से, ठीक है। आगे चलते हैं। अब क्या हो रहा है, नाइन माइनस वन, ठीक है। अब क्या हुआ, नाइन माइनस जब टू किया ना, तो नाइन के साथ में एक और लिख दिया। जैसे अगर टू किया तो उल्टी गिनती हम कर रहे हैं और उतने अंक लिखे जाएंगे जितना ये लिखा हुआ है, दो। अब जैसे तीन लिखा तो हमें तीन उल्टे अंक लिखने हैं, नौ आठ सात, ठीक है। चार किया तो हमने क्या किया कि चार उल्टे अंक लिखे हैं, एक दो तीन चार, ठीक है, इस तरह से। अब इसी तरह से जब हमने छः किया तो हमने छः उल्टे अंक लिख दिए, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो ये पार्ट तो हमारा क्लियर हो गया है। अब ये देखिए यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ हम फिर वही वाली बात कर रहे हैं, जब एक था तो एक एक लिखा, जब दो हुआ तो एक दो लिख दिया, फिर जब तीन हुआ तो एक दो तीन लिख दिया, फिर जब चार हुआ तो एक दो तीन चार लिख दिया। इसी तरह से अब यहाँ छः हो गया है, मतलब देखो pattern हमने चेक कर लिया कि वही चीज़ फॉलो हो रही है ना, क्योंकि यहाँ छः है तो यहाँ भी छः अंक लिखे हुए हैं, सिक्स डिजिट है इधर भी, ठीक है। तो हमने क्या किया, तो अब यहाँ छः होगा तो क्या होगा, फाइव सिक्स, हमारा आंसर आ गया one two three four five six. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, जुलाई 2013 के अंदर आया था ये क्वेश्चन। अब इस तरह के क्वेश्चन बड़े आ जाते हैं। देखिए यहाँ क्या होगा, एक माइनस का दे दिया, एक प्लस का दे दिया। जैसे ही अगर ऐसा कुछ हो जाए ना कि एक माइनस का दे रखा है, एक प्लस का दे रखा है, तो आपको क्या करना होता है, आपको है ना पेयर बनाना होता है। इसका पेयर बना लो, इसका पेयर बना लो, इसका पेयर बना लो, इस तरह से आप पेयर बना लीजिए, ठीक है। तो जब आप पेयर बनाएंगे, देखिए minus one plus two, minus one plus two यानी कि वन हो गया है ना। अगर किसी को नहीं पता माइनस वन प्लस टू, इसका मतलब ये है कि मान लो आपके फ़ोन के अंदर माइनस वन बैलेंस है और उसके अंदर आपने दो रुपये डलवा दिए तो आपका बैलेंस कितना हो गया, वन हो गया, ठीक है। फिर मैं वही वाली बात रिपीट कर रहा हूँ कि क्या होता है कि जब हम कॉमन सेंस से क्वेश्चन करते हैं तो हमारा हो जाता है, लेकिन अगर मैथ समझ के अगर मैं इसको ये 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 सिखाऊंगा तो आप ये चीज़ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इसी तरह से मान लो ये यहाँ तो वन की बात है, यहाँ मान लो ये होता minus thirty seven plus sixty eight, तो आप घबरा जाते हैं, आप घबरा जाते कि अब क्या करूँ मैं, क्योंकि आपको नंबर थोड़ा सा बड़ा दिखा है। तो आपको तब भी कुछ नहीं करना, आप इसको उल्टा कर सकते हैं, उल्टा लिख सकते हैं सिक्सटी एट माइनस थर्टी सेवन, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। आपने वहाँ भी तो वही किया, टू माइनस वन, ठीक है, वन आ गया ना, कि एक तो मेरा उसमें चला गया जो माइनस था, माइनस वाले पहले रिकवर होती है चीज़, उसके बाद में ही तो पॉजिटिव मिलती है। तो ये पहले माइनस सैंतीस रुपये आपके रिकवर होंगे, अड़सठ में से कटेंगे, उतने आपके बच जाएंगे, ठीक है। तो यही आपका होता है। तो कॉमन सेंस लगाइए आप, आसपास कॉमन सेंस ढूंढिए, इस तरह से हो जाएंगी आपकी चीज़ें। तो चलो टॉपिक पे बढ़ते हैं, माइनस वन प्लस टू, फिर यहाँ से भी देखिए, यहाँ से एक बन गया, यहाँ से एक बन गया, इसी तरह से हर पेयर से आपका एक बन जाएगा। अब ये देखिए पेयर कितने बनेंगे, हज़ार तक अगर नंबर लिख रहे हैं तो पेयर कितने बनेंगे, ऑब्वियसली 500 पेयर बनेंगे। कितने पेयर बनेंगे, 500 पेयर बनेंगे आपके, ठीक है। तो आपका आंसर आ गया 500, क्योंकि 500 बार एक एक लिखेंगे आप, एक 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 एक, इस तरह से 500 बार लिखेंगे तो आपका 500 उत्तर आ जाएगा, ठीक है, 500 आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। सेम वही वाली बात की थी, पेयर बनाओ, पेयर पेयर पेयर। अब इन्होंने टर्म नहीं दी, कितनी हज़ार तक लिखनी है, हज़ार बार लिखनी है, पाँच सौ बार लिखनी है, ये नहीं दिया। इन्होंने कहा इवन नंबर टर्म्स लिख लो। जब मैंने बताया था जब ये इवन ओड की बात करें तो अपने दिमाग में डाल लेना कि आप अपनी तरफ से नंबर लिख कर सकते हो। इवन टर्म यानी कि कितने संख्या पदों का योग है, सम संख्या पदों का, यानी कि ये कितनी नंबर लिखी हुई है, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो ये ये खुद में ही इवन है, जो छः नंबर है हमारा ये सम ही है हमारा, ठीक है। ये चार हो सकता है, ये छः हो सकता है, ये आठ हो सकता है, ये दस हो सकता है। तो हम छः ले लेंगे तो इसी को सोल्व कर लेते हैं। पेयर बनाया जीरो बना, पेयर बनाया जीरो बना, पेयर बनाया जीरो बना, ठीक है। तो हमारा उत्तर आ जाएगा जीरो। लेकिन अगर मान लो ये ओड टर्म होता, ये क्या होता है, ओड टर्म होता है, ये विषम संख्या होता तो आपका क्या आता। देखिए जब हमारा ये विषम संख्या होता तो आपका होता कि एक और टर्म आ जाती, यानी कि अब इस इस टर्म को हटा दो, ये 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 हट गई आपकी एक दो तीन चार पाँच, अब पाँच के हिसाब से कर लेना, आपका आंसर आ जाएगा। ये तो अब क्या होता कि एक पेयर बनने से तो आपका उत्तर आ गया जीरो, ये भी आपका जीरो बन गया, लेकिन ये कितना बना एक, तो आपका आंसर एक आ जाता, प्लस वन आ जाता, ठीक है। चलिए देखो भाई, इस तरह का क्वेश्चन ctet में आज तक एक ही बार आया है। एक्चुअली मैं बताऊं तो मैंने भी कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ये क्वेश्चन ctet के पेपर वन में पूछ लेंगे, पेपर टू में हो सकता था ये, क्योंकि देखिए पहले एनसीईआरटीज़ में ये क्वेश्चन आते थे, पहले एनसीईआरटी में ये छठी सातवीं आठवीं के अंदर ये टॉपिक होता था, ठीक है। लेकिन पता नहीं फिर ये हटा दिया, क्यों हटाया, कैसे हटाया, लेकिन ये हट गया, जिससे जो नई एज के जो बच्चे हैं ना, मैंने भी ये नहीं पढ़ा। अगर मैं बताऊं, मैंने भी जब पुरानी एनसीईआरटीज़ उठाई तो मुझे मिला कि हाँ ये पढ़ाते थे, लेकिन अब की एनसीईआरटीज़ में इनको नहीं पढ़ा रहे। हो सकता है कि स्टेट बोर्ड में पढ़ा रहे हो, लेकिन एनसीईआरटी में तो नहीं पढ़ा रहे हैं। तो आखिर ये होता क्या है बाइनरी नंबर, देखिए क्या होता है। देखिए जो आपका डेसिमल नंबर होता है ना भाई, आपका जो नंबर होते हैं उनका एक बेस होता है, उनका एक बेस, बेस का मतलब होता है कितने अंक उसके अंदर यूज़ होते हैं हमारे, उनके अंदर कितने अंक होते हैं आपको पता होना चाहिए। आपका जो डेसिमल सिस्टम है उसके अंदर दस अंक यूज़ होते हैं, दस, ठीक है। जैसे zero one two three four five six seven eight nine, इसी तरह से आपके कितने अंक यूज़ हो गए भाई, ये दस है, ठीक है। तो इस इस सिस्टम को हम कहते हैं डेसिमल सिस्टम, जो आपको पता है, जो चल रहा है आजकल, ठीक है। ये हमारा डेसिमल सिस्टम होता है। एक होता है बाइनरी सिस्टम। बाइनरी सिस्टम के अंदर दो अंक यूज होते हैं, जीरो और वन, ठीक है। बाइनरी सिस्टम के अंदर दो अंक यूज होते हैं, जीरो और वन। इसी तरह से आपका ओक्टा है फिर, ठीक है। ओक्टा के अंदर आपके यूज होते हैं आठ अंक। ओक्टा के अंदर कितने यूज होते हैं, आठ अंक, जीरो वन टू थ्री, इस तरह से आपका सेवन तक होता है, ठीक है।
हर नंबर आपको इसी में लिखा जाएगा। जैसे ये ये एक नंबर है ना, जितने भी आपको कंप्यूटर में अगर आप कोई नंबर भरते हो ना, तो वो हर नंबर ज़ीरो और वन की फॉर्म में लिखा होता है, ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो इस तरह की इसकी फॉर्म में लिखा होता है। तो ये आपका होता है, ठीक है, समझ में आ गया एक चीज़। तो ये ये आपका होता है बाइनरी नंबर, ठीक है। इसी तरह से आपका होता है एक हेक्साडेसिमल होता है। हेक्साडेसिमल के अंदर सोलह नंबर होते हैं। सोलह नंबर वहाँ कैसे होंगे, ज़ीरो से लेके नौ तक तो हमारे दस नंबर यही हो गए, फिर वो ए बी सी डी लिख देते हैं। इस तरह से वहाँ पे दस सो सोलह डिजिट होती हैं एक तरह से देखा जाए, समझ आया। तो ये सारा खेल जो है ना, ये बेस का है। बेस क्या होते हैं, बेस होते हैं नंबर ऑफ डिजिट जितनी उसके अंदर यूज़ की गई है उस सिस्टम के अंदर, ठीक है। तो हमारा जो जितना भी कंप्यूटर सिस्टम होता है ना, कंप्यूटर सिस्टम बाइनरी सिस्टम के ऊपर चल रहा है अभी हमारा कंप्यूटर सिस्टम किसके ऊपर चल रहा है, बाइनरी सिस्टम के ऊपर। अभी आने वाले टाइम पे कह रहे हैं कि शायद ये इसको चेंज करेंगे, लेकिन अभी वो चीज़ें दूर हैं, ठीक है। जो हमारे सिंपल कंप्यूटर चल रहे हैं वो बाइनरी सिस्टम के ऊपर चल रहे हैं। तो ये एक बाइनरी नंबर लिखा हुआ है, ये क्या लिखा हुआ है, एक बाइनरी नंबर लिखा हुआ है। इसको हमें डेसिमल नंबर में चेंज करना है। डेसिमल नंबर हमें कैसे पता चला, क्योंकि इसके पीछे दस लिखा हुआ है, तो हमें नॉर्मल नंबर में इसको चेंज करना है। तो चलिए सीखते हैं ये चीज़, ठीक है। तो पहले तो मैं आपको ये सिखाना चाहूँगा कि कैसे कोई भी नंबर हम इसके अंदर बदल सकते हैं, कैसे कोई भी नंबर हमारा इसके अंदर बदला जा सकता है। मान लीजिए जैसे मैं बात करता हूँ तीस की, ठीक है, आ, हाँ तीस की मान लो मैं बात करता हूँ आपके सामने कि तीस को मैं कैसे बदलूँ इसके सामने। तो आप क्या करेंगे, ये जो दो लिखा हुआ है ना, इस दो से भाग करने लग जाएंगे। दो से भाग किया पंद्रह आया। अब समझना, पंद्रह आया तो इसका मतलब ये है कि यहाँ कुछ शेषफल बचा था क्या, नहीं बचा था, तो यहाँ जीरो लिख लेंगे। क्या लिखेंगे, जीरो। जब आपका शेषफल बचेगा वो शेषफल आप साइड में लिखते जाएंगे, और जब नहीं बच रहा तो आप नंबर ही लिखते जाएंगे, ठीक है। फिर आपने किया चौदह होता है, ठीक है, तो सेवन पे आप जब मल्टीप्लाई करते हो तो चौदह होता है, लेकिन यहाँ क्या होगा, एक बच जाएगा जब चौदह पे जाएगा। फिर फिर आप आ, आगे गया, ठीक है, फिर आपका तीन हो गया, तीन आगे आ गया तो फिर आपका वन आ गया, ठीक है, फिर आपका कितना आया, वन आया, ठीक है। क्यों, क्योंकि छः छः पे गया है ये, आपका नहीं हुआ। इसी तरह से फिर आपका एक हो गया, एक हो गया। तो अब यहाँ से लिखना स्टार्ट कर देंगे। ये नंबर बन गया आपका वन, ये वन मैंने लिख लिया, फिर ये वन लिख लिया, फिर ये वन लिख लिया, फिर ये वन लिख लिया, और फिर ये ज़ीरो लिख लिया, ठीक है। One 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 zero, one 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 zero आपका नंबर बन गया, ठीक है। कैसे बना मैंने बताया ना आपको, वन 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 ज़ीरो जो मैंने तीस को चेंज किया है। दोबारा देख लो तीस को मैंने कैसे चेंज किया है, समझो।
ये हमारा दो था, ठीक है, मैंने दो से भाग किया, दो से भाग किया तो पंद्रह आया मेरा, शेषफल कितना बचा, जीरो बचा। फिर मैंने पंद्रह को दो से भाग किया, सात मेरा नंबर आया है और एक शेषफल आया है। फिर मैंने दो से भाग किया सात को, तीन मेरा नंबर आया है, एक शेषफल आया है, रिमाइंडर मेरा वन आया है। इसी तरह से मैंने फिर टू से डिवाइड किया तो मेरा वन यहाँ आया है और वन शेषफल आया है। जब मेरा ये इससे छोटा हो गया तो मैं वहीं की वहीं पे छोड़ देता हूँ, ठीक है, तो ये आ गया। अब ये इसको तीस को मैं लिख लूँगा ये, ठीक है, तीस मेरा लिखा जाएगा वन वन वन, चार बार वन और जीरो, ठीक है। जैसे ये एक नंबर लिखा हुआ है, ये अब कोई दूसरा नंबर है, ठीक है, तो आपको पता चल गया कि ये तीस तो नहीं है, है ना, आपको दिखा दिया मैंने। अब एक तरीका तो ये है, एक्चुअली अगर बाइनरी नंबर का मैं बताऊं, बाइनरी नंबर ये होता है कि हम किसी भी नंबर को ज़ीरो और वन की फॉर्म में चेंज कर सकते हैं। उसके अंदर क्या चीज़ होती है कि देखिए, आपको दो की पावर, टू की पावर में आप किसी भी नंबर को चेंज कर सकते हैं, टू की पावर वन, टू की पावर जीरो, टू की पावर टू, इस तरह से आप टू की पावर अगर आपस में जोड़ते जाएं तो आपका हर कोई नंबर बन जाएगा। इनका मानना ये है और ये बात सच भी है। देखिए जैसे मैं बताता हूँ आपको, पहली बात तो याद होनी चाहिए टू की पावर, टू की पावर चीज़ें और इस तरह की ये चीज़ें याद होनी चाहिए। कैसे कि जैसे मान लीजिए टू की पावर वन क्या होती है, टू की पावर जीरो क्या होती है, टू की पावर जीरो होती है वन, टू की पावर वन होती है आपकी टू, टू की पावर टू होती है आपकी फोर, ठीक है, टू की पावर थ्री आपकी होती है एट, टू की पावर फोर आपकी होती है सिक्सटीन, टू की पावर फाइव आपकी होती है थर्टी टू, टू की पावर सिक्स आपकी होती है सिक्सटी फोर, ठीक है। तो कह रहे हैं कि इनको मैं जोड़ूंगा और आगे तक यही है कि मेरा हर नंबर इनसे जोड़ के बन जाएगा, और बात ठीक है ये, ठीक है, हर नंबर बन जाता है। तो अब हम स्टार्ट करेंगे। देखिए मान लो जैसे मैंने तीस किया था, तो तीस समझो, तीस को मैं कैसे लिख सकता हूँ, तीस को मेरे को लिखना है, इनकी फॉर्म में लिखना है, तो भैया बत्तीस तो बड़ा हो जाएगा, तो मैं क्या करूँगा सोलह, ठीक है, सोलह प्लस सोलह में क्या जोड़ूँ, आठ जोड़ सकता हूँ मैं, ठीक है, क्योंकि सोलह तो हो चुका मेरा, बाकी कितना बच गया, चौदह बच गया ना मेरा, तो मेरा हो गया आठ, ठीक है। मैं तीस को जोड़ के दिखा रहा हूँ आपको, तीस को आप किस तरह से जोड़ेंगे, प्लस चार प्लस दो, इन सबको जोड़ेंगे तो आपका तीस आ जाएगा। देखो सोलह प्लस आठ प्लस चार प्लस दो, सोलह प्लस आठ चौबीस, चौबीस और चार अट्ठाईस, अट्ठाईस प्लस दो तीस, ठीक है। इस तरह से आपका ये नंबर आ गया है। अब समझना इस चीज़ को जो मैं समझाना चाह रहा हूँ, ये क्या चीज़ थी, देखिए एक सेकेंड, हाँ एक सेकेंड, देखिए अब क्या होता है, हम कैसे करते हैं कि पहले तीस था, तीस में से जितना मैंने यहाँ लिख दिया सोलह, सोलह माइनस कर दूंगा, मेरे पास रह गया चौदह। अब मैं चौदह को देखूंगा, चौदह इनमें से किस में से आएगा, अब इसमें से आएगा। चौदह में से फिर आठ घटा लूँगा, आठ घटाया तो मेरा कितना आया, आठ घटा के मैं आठ को इधर लिख रहा हूँ, ठीक है, आठ घटा के मैं इसको आठ को कहाँ लिख रहा हूँ, यहाँ लिख रहा हूँ, तो मेरा कितना आ गया है, मेरा आ गया है छः। छः घटा के फिर मैं छः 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 अब बताओ कितना घटाऊँ, छः में से चार घटा दिया, फिर मेरा आ गया दो, फिर दो में से फिर मैंने दो घटा दिया, मेरा आ गया जीरो। तो मेरे को फाइनली ये तीस को जीरो बनाना होता है, ठीक है। तो मेरा हो गया सोलह प्लस आठ प्लस चार प्लस दो, ठीक है। तो अब देखिए ये जो सोलह था ना, अब अब जो अब अब मेरा ये पार्ट तो यूज़ ही नहीं हुआ तो इसको छोड़ देंगे। अब इस यहाँ पार्ट, इस पार्ट को देखेंगे, इस पार्ट को देखेंगे तो जो जो मेरा यूज़ हुआ है, सोलह यूज़ हुआ है, इसकी जगह लिख देंगे वन, ये यूज़ हुआ है इसकी जगह लिख देंगे वन, ये यूज़ हुआ है इसकी जगह लिख देंगे वन, ये यूज़ हुआ है इसकी जगह लिख देंगे वन, ये यूज़ नहीं हुआ इसकी जगह लिख देंगे ज़ीरो। तो मेरा क्या हो गया, सोलह प्लस आठ प्लस चार प्लस दो, क्योंकि तीस मेरा किसके बराबर था, सोलह प्लस आठ प्लस चार प्लस दो। मैंने बताया था दो की पावर को हम आपस में जोड़ेंगे ना तो मेरा कोई नंबर बनना चाहिए। तो, तो हमारा सेम वही है कि ये हमारा दो की पावर चार के बराबर है, ये दो की पावर तीन के बराबर है, ये दो की पावर दो के बराबर है, ये दो की पावर एक के बराबर है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ये बन गया। जो आएंगे उसकी जगह वन लिख देंगे, जो नहीं आएगा उसकी जगह जीरो लिख देंगे, तो हमारा ये नंबर है, ठीक है। तो एक चीज़ तो ये हो गई। अब चलो इन सब की बना के देखते हैं, इन सब का बनाएंगे। पहले सत्ताईस का बनाते हैं। सत्ताईस के अंदर क्या करेंगे, फिर मैंने बताया था सत्ताईस। अब दोनों तरह से आप बनाना चाहो तो दोनों तरह से बना सकते हो, और अगर आपको जोन सा दो तरीके सिखाए मैंने आपको बाइनरी नंबर में चेंज करने के डेसिमल नंबर से, आपकी मर्जी। पहले मैं इस तरीके से करता हूँ। तो दो डिवाइड किया, छब्बीस पे जाएगा, छब्बीस क्या होता तेरह, ठीक है, आधा किया, रिमाइंडर पर वन बच जाएगा। फिर इसको डिवाइड किया, कितना बचा मेरा सिक्स, सॉरी, ठीक है, वन हो गया। फिर मेरा थ्री, रिमाइंडर कुछ नहीं बचेगा, जब मेरा पूरा भाग हो गया तो रिमाइंडर कुछ नहीं बचा। फिर वन वन, ठीक है, तो मैंने बताया था अब नीचे से लिख लेंगे वन, ये वन लिख लिया, ठीक है, फिर ये मेरा वन लिखा गया, फिर ये मेरा जीरो लिखा गया, फिर ये मेरा वन लिखा गया, फिर ये मेरा वन लिखा गया, तो ये नंबर है मेरा, ठीक है।
अब हो गया भाई, ये नंबर है हमारा आंसर है ये, ठीक है। अब तीस को मैंने बदल के दिखाई दिया था, तैंतीस को भी बदल सकते हैं आप, आप खुद करके देखना ये। अब मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या मैं इन सबको बदल बदल के देखूंगा क्या? नहीं, आपको बदल के देखने की ज़रूरत नहीं है। आप क्या करते हैं, देखिए one one zero one one है ना, तो इस पहले नंबर को उठाएंगे और इसको दो की पावर जीरो से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। इस दूसरे नंबर को उठाएंगे, जमा करके दो की पावर वन से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। फिर आप तीसरे नंबर को उठाएंगे, इसको दो की पावर तीन से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। फिर आप इस नंबर को उठाएंगे, इसको दो की पावर चार से मल्टीप्लाई कर लेंगे। फिर आप इस नंबर को उठाएंगे, इसको आप दो की पावर पाँच से, एक सेकेंड, दो, ए, दो की पावर एक, दो की पावर दो था, हाँ ये दो की पावर दो था, ये दो की पावर तीन आएगा और ये दो की पावर चार आएगा, ठीक है। तो आपका ये हो गया। अब यहाँ से क्या आया, दो की पावर जीरो मल्टीप्लाई एक, यानी कि एक मल्टीप्लाई एक, one plus two plus four plus eight plus sixteen. इन सबको आप जोड़ लेना, इन सबको आप जब जोड़ेंगे आपका आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है, आपका आंसर आपको मिल जाएगा। सॉरी, ये टू की पावर टू था, टू की पावर टू ये, ये हट जाएगा ना, क्योंकि ये तो ज़ीरो हो गया हमारा। टू की पावर टू मल्टीप्लाई ज़ीरो कितना होता है, ज़ीरो होता है, तो ये आपका बन गया one plus two three, three plus eight eleven, eleven plus sixteen twenty seven हमारा आंसर आ गया है, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा आंसर था। दोबारा बता देता हूँ, पहले नंबर को दो की पावर जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, दूसरे नंबर को दो की पावर वन से, तीसरे नंबर को दो की पावर दो से, इसी तरह से आप मल्टीप्लाई करते जाएंगे। अब जैसे ये दो की पावर दो था, दो की पावर दो था तीसरा नंबर, तो ये हमारा जीरो बन गया था। फिर इनको आपस में जोड़ देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, जिससे वो भी आगे पढ़ सकें, ठीक है। और अगर कोई दिक्कत आए तो हमें कमेंट्स में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।